अब दोस्तों मैं लोकुस बर्मा आज एपी एनार बेह के अमरोत के पेड़ लगे हुए है जिनकी अभी कटिंग होई है कटिंग होने के बाद भी आप देख रहे हैं हर डालियों में फूल आ रहे हैं हर जगे इसमें फूल ही आ रहे है यह थाइलेंड के वेराइटी है दोस्तों यहां लगभग 500 पेड़ से ज्यादा लगा हुआ है लगभग दो बार में 7-800 पेड़ के असपास लगा हुआ हुआ ह तो किसान भाईयों मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि अमरूत की खेती से एक अच्छा मुनाफ़ा ले सकते हैं और अमरूत की बागवानी एक ऐसी बागवानी है जिसका मार्केट हर जगा आसानी से मंडिया मिल जाती है और एक अच्छे रेट भी मिल जाते हैं हमको इस इसमें सबसे अच्छी बात है कि आपको ज्यादा दिन तक इंतजार नहीं करना होता है एक वर्स में ही अच्छा खासा फल देने योग गया पौधा हो जाता है जैसा कि आप देख रहे हैं लगभग दो वर्स का पौधा है और इसमें लगभग कई बार इन्होंने फल तोड याथ यहारी है और डालियों के सांत सांत सत्ति इसमें इतने फूल आ रहे हैं और आज हम क्यों बढार रहे हैं लाई 23 तारिक को 23 अप्रिल को और पेड़ की हाइट लगभग 5 फिट है ज्यादा बड़ा पेड़ की हाइट नहीं है और आप देख रहे हैं एक एक पेड़ में लगभग 200 फूल से ज्यादा लगए हुए है तो किसान भाईयों को यह कहना चाहरा हूं कि यदि किसान भाई इसकी खे इसकी बागवानी करें और सबसे अच्छा यह है कि कम समय में एक अच्छा मुनाफा लिया जा सकता है आप देख रहे हैं रोज से रोज लगी हुई है लाइने काफी दूर तक है इसलिए किसान भाई इसकी खेती करें और हमारी संस्था के माध्यम से पौधे आपको के लिए मुखरूब से अमरूद है अपका नीबू है बेर है भगवा सुपरानार है इसकी खेती के लिए हम लोग आपको सजिस्ट करते हैं और लगवाते हैं तो किसान भाई इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए हम से संपर करें मेरा नंबर है डवल नाइन थेरी सिक् सुबन सेबन सेबन और किसान भाई कांटेट करें और अमरूद की बागवाने के लिए संपर करें थेंक्यो